ओके, नमस्ते, आदाब, श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA, स्वागत है आपका इस सेशन में। So exams are over, but पहली बार ऐसा है कि एग्जाम्स देने के बाद भी और दो एग्जाम देने हैं। जिन्होंने दो ग्रुप दिया है या जिसने एक ग्रुप दिया है उसको भी अभी तक एक एग्जाम देना है, क्योंकि जब तक आप वो नहीं दोगे तब तक आप सीए नहीं कहलाओगे। And that is self paced online module. तो वैसे तो मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना चुका हूं, but still I think there were quite a few confusions. रोज कुछ ना कुछ नया ही पता चलता है, तो इसके लिए मैंने एक प्रॉपर पीडीएफ बनाया है, वो मैं शेयर करूंगा मेरे Telegram चैनल के ऊपर, which you can join in the description box या कमेंट में आपको मिल जाएगा। सो वहां से आप लोग को ये डाउनलोड करके अपना क्राइटेरिया देख लेना है। फिर भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट कर देना, कमेंट पे मैं यूजुअली रिप्लाई कर ही दूंगा। अभी तो मुझे ऐसा लगता है कि इस पे मैं इंस्टीट्यूट से ज्यादा अच्छा आंसर मैं दे सकता हूँ, इतना पीएचडी हो गया इस चीज के ऊपर। So anyways, self paced online module, set A, set B, set C, चार सेट है, ये सब अपने को पता ही है। जो CA FINAL में आ चुका है, से फॉर एग्जांपल नवंबर 23 तक जो सीए इंटरमीडिएट, आईपीसीसी जो भी एग्जाम्स है, पीसीसी, वो क्लियर कर चुका है नवंबर 23 तक, उसको set C set D exempt, एक जनरल बात बता रहा हूं, उसको देना है सेट ए और सेट बी। नवंबर 23 तक जिसने ग्रुप वन क्लियर कर लिया है उसको देना है खाली सेट बी, और जिसने ग्रुप टू क्लियर कर लिया है उसको देना है खाली सेट ए। एक स्टूडेंट का आज ही मॉर्निंग में मैसेज आया कि सर मेरा तो ग्रुप टू नवंबर 23 अटेम्प्ट में क्लियर हो गया था, तो अगर उसका ग्रुप टू क्लियर हो गया तो उसको सेट बी देने की जरूरत ही नहीं, उसको सेट ए ही देना है, बट फिर भी उसके एसएसपी पोर्टल के ऊपर सेट बी दिख रहा है, तो I don't know ऐसा क्यों है। तो I am sure institute ये चीज रेक्टिफाई कर देगी। आपको भी ऐसा कुछ है तो you can let me in the comment box so that consolidated basis पे I can send a mail on your behalf to ICAI for the students facing this problem. बाकी जो एक जनरल डिस्कशन है वो मैं आप लोग के साथ कर देता हूं कि भाई क्या क्या आप लोग का क्राइटेरियाज है। फटाफट ज्यादा टाइम नहीं लूंगा मैं, और फिर भी ये क्राइटेरियाज में कोई कंफ्यूजन हो तो let me know. CA inter वालों के लिए पहले मैं बात कर लेता हूं। बॉस अगर आपका नवंबर 23 तक ग्रुप वन क्लियर है तो सॉरी आपको कोई बेनिफिट नहीं है, set A, set B, set C, set D चारों देना है। नवंबर 23 तक खाली ग्रुप टू क्लियर है तो बच गए, सेट ए सेट बी तो compulsory, but at least set C set D में से एनी वन आपको देना है। अगर आपका दोनों ग्रुप क्लियर है टिल नवंबर थ्री तक तो set C set D exempt, set A set B देना ही है। एक सबसे important general announcement CA FINAL वालों के लिए, अगर आप नवंबर 24 में एग्जाम दे रहे हो then in that case set A set B आपको दोनों क्लियर करना ही करना है, इररिस्पेक्टिव वेदर आपका नवंबर 24 में खाली आप ग्रुप वन दे रहे हो या आप खाली ग्रुप टू दे रहे हो। अगर समझो कोई खाली ग्रुप वन दे रहा है तो उसका मानना था कि फिर मेरे को खाली सेट ए देना पड़ेगा, नहीं, आपको सेट ए सेट बी देना ही पड़ेगा दोनों। और अगर आप set A, set B, set C, set D चारों के लिए एलिजिबल हो तो चारों आपको क्लियर करना पड़ेगा। तो आप एलिजिबिलिटी देख के पहले ये SPOM self paced online वाले एग्जाम्स क्लियर करने ही पड़ेंगे। ऑलरेडी 40 आवर्स का इंस्टीट्यूट दे ही रहा है आप लोगों को content set A set B के लिए, सेट सी सेट डी के लिए 20 आवर्स का। इन केस आप लोगों को वो नहीं जम रहा है, आपको और असिस्टेंस चाहिए, then in that case I have come up for self paced online module का जो एससीपीएम का कोर्स है उसके लिए मैंने मेरा, uh, ऑलरेडी बुक्स, uh, दे ही दिया है। So you will, you can use those books, you can use those video sessions also for your benefit. So you can use those books. Webbook.in से आप लोगों को ऑर्डर करना है, you can order. Theory book है, एक एमसीक्यू का बुक है, 1500 से ज्यादा एमसीक्यू है ना, एक प्रैक्टिकल बुक भी है। So you can, uh, refer them. And जिसको डिटेल में चाहिए, थोड़ा बेटर पढ़ के क्लोज करना है, so you can refer the lectures also. I will just give the link of the session so you can download it from there. अब बाकी के लोगों का एक बार अपन लोग बात कर लेते हैं। CA FINAL group 1 clear है, सेट बी देना है, A C D exempt. Group 2 clear है नवंबर 23 तक, सेट ए देना है, B C D exempt. Then comes this CA FINAL group 1 अगर आपने अपीयर किया है May 24 के लिए, अब आपको set A set B by default देना ही है। भले अब आप ग्रुप 1 ही देने वाले हो नवंबर 24 में वापस, या आप दोनों ग्रुप देने वाले हो, जो भी है, set A whether you will clear और नॉट ग्रुप 1 देना ही है, set B before appearing for November 24 exams देना ही है। तो समझो आपने अभी ग्रुप 1 दिया और ग्रुप 1 में हम नहीं चाहेंगे ऐसा, बट ग्रुप 1 में आप क्लियर नहीं हो पाए, तो अब आप वापस से नवंबर में दोगे। नवंबर में आप एलिजिबिलिटी तभी मिलेगा जब आप सेट ए सेट बी दोनों दे देते हो, तभी आपको एलिजिबिलिटी मिलता है आपका नवंबर 24 का ग्रुप 1 रीअपियर करने का। So please make that very very clear. फिर exempt set C set D, group 2 अगर दिया है तो सेम, अब आपको ग्रुप 2 आपने दिया है तो आपको सेट बी देना है। ग्रुप 1 अगर आप अभी बाद में देने का सोच रहे थे या जो भी है तो सेट ए भी इन शॉर्ट आपको ए और बी दोनों देना ही पड़ेगा। Exempt set C set D. CA FINAL दोनों ग्रुप दिया है, give set A set B by default. So usually मैं बोलता हूं स्टूडेंट्स को कि चलो भाई गोवा चलते हैं, जाओ मजे करो, बट अब थोड़ा डीले कर लो अपने गोवा को, सेट ए सेट बी दे दो, फिर गोवा का प्लान बनाएंगे साथ में। भाई कमेंट करना अगर आपकी भी इच्छा हो मेरे साथ गोवा चलने की तो। चलो next, SPOM eligibility criteria for final students appearing for November 24 for the first time. जो फर्स्ट टाइम दे रहा है ए और बी सेट आपको देना ही देना है। अगर आप फाइनल में आ चुके हो नवंबर 23 के बाद तक, मतलब इन शॉर्ट नवंबर 24 में आप फर्स्ट टाइम दे रहे हो, तो आपने ऑलरेडी नवंबर 23 या उसके पहले ही इंटर दोनों ग्रुप क्लियर कर ही लिया होगा, तो set C set D exempt है, सेट ए सेट बी दे देना है चुपचाप। भले ही आप एक ही ग्रुप दे रहे हो, भले ही आप सेकंड ग्रुप ही दे रहे हो, तो भी सेट ए सेट बी दोनों दे ही देना है, समझ रहे हो। Exempt set, set C set D. Planning to appear for CA final both the groups. So if you are planning to appear for CA final both the groups, same set A set B देना ही पड़ेगा। Done done, exempt set C set D. अब ये कुछ इंटर वालों का, इंटर वालों में ना बहुत कंफ्यूजन है, स्पेशली जिसने पीसीई और पीसीसी वाला P2 वाला एग्जाम्स दिया है। तो देखो, अगर आपका इंटर ग्रुप 1 वाला सिनारियो है जिसमें आपने इंटर ग्रुप 1 पास किया है, कौन सा इंटर जब 6 पेपर हुआ करते थे, या P2 या पीसीई, जैसे मैंने एग्जाम दिया था वो P2 वाला एग्जाम था, तो वैसा वाला कोई एग्जाम है, देन इन दैट केस अब आपको कौन सा एग्जाम देना है, टैक्स कॉस्टिंग एफएमएसएम, वो आप लोग ने आई थिंक मई 24 में दिए दिया होगा। अब as far as SPOM is concerned, set A, set B, set C, set D चारों आपके लिए एप्लीकेबल है, समझ रहे हैं वैसा। फिर अब ये पूरा आप लोग एक बार गो थ्रू करना, see where you fall into and then see आप लोग के लिए क्या एप्लीकेबल है। तो अब आप अगर ग्रुप 1 वाले हो जिसने इंटर ग्रुप 1 पास किया है and subsequently passed unit 6 in intermediate examination, तो हो सकता है ना किसी ने ग्रुप 1 आईपीसीसी में पास किया, फिर इंटरमीडिएट में उसने कोई एक पेपर पास किया हो, तो अब उसको खाली टैक्स और कॉस्टिंग ही देना बाकी है, तो उस केस में भी उसको चारों सेट देने हैं, ठीक है। अब अगेन आई एम टेलिंग यू, ये अब आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, या तो आप आइडेंटिफाई करो और अगर डाउट हो तो मेरे को कमेंट में पूछो, मैं आपको उसका आंसर दे दूंगा, कोई टेंशन नहीं है। So these are the things that now you have to follow. CA FINAL में अगर आप नवंबर 23 के पहले आ चुके हो, set A set B applicable होगा, set C set D applicable नहीं होगा। जी हाँ। So I hope we are very much clear. Again CA inter अगर आपने ग्रुप 2 पीसीई में पास किया है, ठीक है, तो फिर आपको अभी एडवांस अकाउंट्स, ग्रुप 1 का लॉ, ग्रुप 2 का ऑडिट, ये तीन देना है इंटर में। और applicable as far as SPOM is concerned चारों सेट एप्लीकेबल होंगे आपको, ठीक है। सो ग्रुप 1 वाले थोड़ा सा, इंटर वालों के लिए थोड़ा सा ये कॉम्प्लिकेटेड है, सो ये भी मैंने इधर सब सिनारियोस डाल दिए हैं, आपको डाउट है पूछ लो, will definitely help you out. Inter group 2 अगर आपने पास किया हुआ है पी टू एरा में या अदरवाइज इंटरमीडिएट वाले में, देन आपको सेट सी सेट डी में से खाली एक ही देना है, ठीक है। सो जिसने सीए इंटर ग्रुप 1 ही पास किया है उसको कोई बेनिफिट नहीं, ए बी सी डी चारों दो। जिसने सीए इंटरमीडिएट का ग्रुप 2 पास किया है, चलो आपको सी या डी में से एक ही देना है, ए और बी तो बाय डिफॉल्ट देना ही देना है। सो आई थिंक ये मैं पीडीएफ आप लोग के साथ शेयर कर देता हूं मेरे Telegram चैनल पे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे या कमेंट में लिंक है।
Get it done. And अगर सेट बी आप लोग को करना है, there are good benefits going on, you can enroll for it and get started so that एक ही बार में क्लियर हो जाए। एग्जाम का लेवल एक्सपर्ट नॉलेज का है। एंड जब आप लोग बुक ओपन करोगे ना अपना, या आप लोग जब कुछ लेक्चर्स देखना भी चालू करोगे ना इंस्टीट्यूट का, कम से कम आपको रियलाइज हो जाएगा बस अलग लेवल का ये एक्सपर्ट नॉलेज की बातें चल रही है जो CA FINAL लेवल पे चाहिए। So until and unless you are going to put in efforts, नहीं हो पाएगा clear. Conceptual clarity, sum solving, ये सब क्वालिटीज होने चाहिए तभी आप ये एग्जाम को क्लियर कर पाओगे। सो हल्के में ना ले, अच्छी तरह से दे एंड क्लियर करे इसको भी फर्स्ट अटेम्प्ट में, सो दैट नाम के आगे सीए बहुत जल्द लग जाए। Anything else let me know. Time for me to say hasta la vista. मिलते रहेंगे और ऐसे कुछ सेशंस में, कुछ और कंफ्यूजन हो, ये सब के लिए आप सब्सक्राइब करके रखिए so that you will be guided till the end. Keep smiling. और गोवा का प्लान का बताओ भाई, ओ भाई गोवा कमेंट में बताओ, गोवा जाना है कि नहीं? हाँ हाँ हम्म।